अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं Hamda Rashid food secrets. तो दोस्तों, आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त जो रेसिपी है लेके आई हूँ गोभी के पकौड़ों की। तो gobhi k pakore जो जैसा कि सर्दियों का सीज़न है, गोभी जो है बहुत ही ज़्यादा इस सीज़न की फ़ेमस सब्ज़ी होती है। तो इसको किस किस तरीके से हम मज़ेदार से मज़ेदार बना सकते हैं। तो मैं gobhi k pakore बनाती हूँ बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट तरीक़ों से। तो आज जो मैं रेसिपी शेयर करने लगी हूँ ये बहुत ही ज़बरदस्त और मज़े के yummy gobhi k pakore बनते हैं, झटपट मिनटों में बन जाते हैं। अगर अचानक से मेहमान आ जाते हैं तब भी आप बना सकते हैं, और अगर आपको भूख लगी हो झटपट तो फिर भी ये तैयार करके खा सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं, बहुत मज़े के बनते हैं। तो ये मैं इस तरह से गोभी की जो कटिंग है वो करती हूँ। तो आपने भी इस तरह से इसको करना है। गोभी के लंबी लंबी सी डंडियाँ जो हैं वो साथ ही रहने देनी है और इसको लंबे रुख का आपने इस तरह से लंबा लंबा सा कटिंग कर लेना। तो आपने कटिंग जो है इसी तरह से करनी है, आपने बिल्कुल डंडियों को नहीं ज़ाया करना। इस तरह से गोभी जो है वो मैंने एक फूल काट लिया है। बाकी कटिंग के बाद जो ख़ास काम होता है गोभी की धुलाई का, तो धुलाई अब हमने करनी है बहुत ही अच्छी, तीन से चार बार हम इसको धोएंगे। तो इस तरह ये होता है कि गोभी के अंदर जो स्प्रे वगैरह होती है उसका जो असर है वो ख़त्म हो जाता है। गोभी को मैंने धो लिया, अब इसमें डाल दिया लहसुन पाउडर, अदरक पाउडर, हाफ हाफ टी स्पून डाला है, और चिकन पाउडर मैंने वन टीस्पून डाला है। ये एक फूल गोभी का आधा किलो का होगा। तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ नमक, नमक एक टीस्पून डाला है और मिक्स गरम मसाला भी मैंने एक टीस्पून डाला है। ज़ीरा हाफ़ टी स्पून इसके अंदर डाला है। कुटी लाल मिर्चें मैंने हाफ़ टी स्पून डाली हैं, पिसी लाल मिर्चें भी मैंने हाफ़ टी स्पून डाली हैं। तो और इसके साथ सूखा धनिया भर के मैंने एक चम्मच का डाला है, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। काली मिर्ची डाली है हाफ़ टी स्पून और अजवाइन, अजवाइन का इसमें बहुत मज़े का जायका आता है। अगर आपको नहीं अच्छी लगती तो आप ना डालें, लेकिन पकौड़ों के अंदर अजवाइन डालें तो इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है मज़े मज़े की। तो इसलिए मैं इसमें अंदर अजवाइन जो है वो डालती हूँ। तो इसको हम रख देंगे दस मिनट के लिए। बहुत ही अच्छा गोभी के अंदर सारा टेस्ट जो फ्लेवर जो है मसालों का चला जाता है। तो इस तरह से देखें बहुत ही अच्छे तरीके से इसके अंदर जज़ब हो जाती हैं सारी जो है मसाले वगैरह, स्पाइसेस वगैरह जो हम डालते हैं इसके अंदर। तो बेसन एक प्याली लिया मैंने, ये सारा इसके अंदर नहीं जाएगा। हमने बेसन बहुत ही कम डालना है, सिर्फ इतना डालना है कि गोभी को चारों तरफ से बेसन जो लग जाए। एक कप पानी लिया है, लेकिन सारा पानी इसके अंदर नहीं जाएगा। हाथ के साथ इसको मिक्स करेंगे तो बहुत ही अच्छा मिक्स होगा, चम्मच के साथ ये सही तरह से मिक्स नहीं होता। तो मुझे थोड़ा सा बेसन कम लग रहा है, मैं दो चम्मच इसके अंदर बेसन थोड़ा सा और डाल लिया। तो पानी देखो मैं बिल्कुल एक एक घूंट करके डाल रही हूँ, आपने भी ज़्यादा मिकदार में पानी नहीं डालना। फुल वीडियो देखा करें, स्किप मत किया करें, फिर इस तरह से आपको पता नहीं चलता। मैं तमाम टिप्स शेयर करती हूँ कि किस तरह से हम इसको बेस्ट से बेस्ट अपनी रेसिपी को बना सकते हैं। अब इसको मज़ीद फिर से हम दस मिनट के लिए रख देंगे। पानी देख लें, थोड़ा सा मैंने यूज़ किया है और बेसन भी हमारा बच गया है। तो इसके दस मिनट हैं हो चुके हैं। तो वो देखें बिल्कुल ज़बरदस्त सी मैरिनेशन हमारी गोभी की हो गई है। ऑयल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पे मैंने मीडियम हाई फ्लेम कर दिया। पहले इसको मैंने हाई फ्लेम पे रखा था, जब गर्म हो गया तो मैंने मीडियम हाई फ्लेम कर दिया था।
तो फिर बहुत ही अच्छे खूबसूरत से हमारे जो पकौड़े हैं उनका कलर बहुत ही ज़बरदस्त आता है। तो इसको उलटते पलटते रहेंगे, बार बार इसको हिलाएंगे ताकि ये जो बहुत ज़बरदस्त बन जाए। तकरीबन छः मिनट लगते हैं। शुरू में आपने डाल के तो दो मिनट तक बिल्कुल इनको नहीं हिलाना होता। पकौड़े या कोई भी जो चीज़ आप फ्राई कर रहे होते हैं तो उसकी ये ख़ास टिप है कि आप उसको फ़ौरन से मत हिलाया करें, वरना वो जो है पैन के साथ जो है लग जाते हैं और बिल्कुल उनका नहीं जो है सारा मसाला वगैरह ऊपर से उतर जाता है। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मज़े के Gobhi k pakore तैयार हो चुके हैं। तो अब बारी आ रही है जी अलीशा उनको शफीका ट्राई करने लगी है। तो शफीक अलीशा शायद नीचे चली गई है, तो अलीशा को मैंने कहा था कि आप इसको चेक कर लो, तो बहुत ही मेरे बच्चों को पसंद है। तो शफीका कहती है कि चलें लाएँ जी मैं ये चेक करके बताती हूँ, बहुत ही इसको पसंद है। तो इस तरह बच्चे भी बहुत जो हैं सब्ज़ियाँ नहीं खाते, तो इस तरीके से आप बच्चों को सब्ज़ियाँ खिला सकते हैं। बिल्कुल नए नए तरीक़ों से आप सब्ज़ियों को बनाएँ और इस तरह से बच्चे, मैं इस तरह बैंगन के पकौड़े बनाती हूँ तो वो बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। वीडियो कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर तय करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।